Hey everyone, this is Chandni Dinani welcoming you to Magnet Brains, एक ऐसा चैनल जहां आपको मिलता है किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की जो स्कूल एजुकेशन है फॉर फ्री ऑफ कॉस्ट। साथ ही साथ आप एनटीएससी और ओलंपियाड जैसे एग्जाम्स की प्रिपरेशन, और अगर आप किसी स्टेट बोर्ड हिंदी मीडियम को बिलोंग करते हैं या फिर आपके कोई भी दोस्त या कोई भी भाई बहन अगर बिलोंग करते हैं स्टेट बोर्ड हिंदी मीडियम को, तो इन सब चीज़ों की प्रिपरेशन जो है वो आप फ्री ऑफ कॉस्ट बड़ी आसानी से कर सकते हो फ्रॉम Magnet Brains. साथ ही साथ ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है तो कोई कंटेंट में या कोई क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज़ किया जाता है, बिल्कुल भी नहीं। You get top notch quality content by top quality educators. So इस तरीके से आप बिना रुकावट के अपनी प्रेपरेशन जो है वो घर बैठे कर सकते हो फ्रॉम आवर चैनल। और अगर आप चाहते हैं कि आपके सामने ये जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, कोर्सेज हैं, क्लासेज हैं, वीडियोज हैं, वो सब एक प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज्ड मिल जाए आपको, then please go and visit the website of our channel जो कि है Magnet Brains डॉट कॉम। अब वेबसाइट कैसे विजिट करना है, वहाँ वीडियोस को कैसे एक्सप्लोर करना है, वो सब मैं आपको बताऊंगी in detail, but towards the end of the video. Right now I can say कि आपके पास सारा कंटेंट अवेलेबल है, आपको बस अपना हंड्रेड परसेंट देना है by watching all the videos and preparing yourself. और इस तरीके से nobody can stop you from achieving the ultimate goal, और वो है that you score the best marks in your exams. और इसीलिए हम होंगे कामयाब जो है ये बहुत ही ज़्यादा वैलिड लाइन है। And now with this great energy and enthusiasm we can begin today's topic, जो कि होने वाला है प्रीवियस टॉपिक जो कि है tenses, उसके MCQs. That will be totally of a beginner level. So अगर आपने tenses का इंट्रोडक्शन नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके वो वीडियो ज़रूर देख लेना, क्योंकि अगर आपको टेंस से रिलेटेड, काल से रिलेटेड थोड़ा सा भी नॉलेज नहीं है, अगर आप नहीं जानते हो डिफरेंट वर्ब फॉर्म्स के बारे में, हेल्पिंग वर्ब्स के बारे में, डिफरेंट फैमिलीज के बारे में, um, कैसे स्ट्रक्चर्स बनाना है, इन सब चीज़ों के बारे में, सारे tenses का मतलब क्या होता है, एक दूसरे से वो कैसे डिफरेंट है, अगर ये सारी चीज़ों के आपको आंसर्स नहीं पता and if you really want कि आपको आंसर्स मिल जाएं, then please watch the video जो कि इसके पहले ही जस्ट प्रीमियर हुआ है, सो that आपको कोई भी डाउट ना रहे रिगार्डिंग दी कॉन्सेप्ट्स। क्लियर? अब अगर आपने वो वीडियो देख लिया है, फॉर श्योर आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर पहले से ही tenses आता है, बहुत बढ़िया बात है। आज आपको कितना tenses के बारे में नॉलेज है या कितना आप समझ चुके हो प्रीवियस वीडियो से, वो सब चेक करने के लिए मदद मिलेगी, क्योंकि हम करेंगे टोटल थर्टी क्वेश्चन सॉल्व, और इन थर्टी क्वेश्चंस के साथ आपको थर्टी न्यू वर्ब फॉर्म्स जो हैं, इनफैक्ट थर्टी वन या कुछ डिफरेंट वर्ब्स जो हैं उनके different forms, that is V one, V two, V three जानने का भी मौका मिलने वाला है। क्लियर? ऑल राइट, चलिए सबसे पहला क्वेश्चन हम देखते हैं। करना क्या है आपको, choose the most appropriate option to fill the following blanks. आपको सीधे सीधे सबसे सही ऑप्शन चूज करके ब्लैंक्स को फिल करना है। ऑब्वियसली ये tenses पे बेस्ड है, वो आपको क्लियर हो जाएगा क्योंकि आपको डिफरेंट वर्ब फॉर्म्स ही मिलने वाले हैं। ठीक है, पहला question, every kid blank chocolates. क्या बोलना चाह रहे हैं? एवरी किड, हर एक बच्चे को चॉकलेट्स पसंद है, यही बोलना चाह रहे होंगे या पसंद नहीं है? ऑब्वियसली पसंद है, नहीं तो बच्चा आके मारेंगे अभी कि चॉकलेट कैसे नहीं पसंद हमको, है ना। So every kid liked chocolates, every kid like chocolates, likes chocolates या हैड लाइक्ड चॉकलेट्स। देखो यहाँ पर आपको सिर्फ ये देखना है कि कौन सा टेंस है जो आप यहाँ पर देख पा रहे हो। सबसे पहली चीज, कोई भी ऐसा सेंटेंस या कोई भी ऐसा फैक्ट जो कि सच्चाई है, यानी कि यूनिवर्सल ट्रुथ है, कुछ ऐसा जो एक हैबिचुअल एक्ट है, रेगुलरली um, आप कोई चीज़ करते हो, या कुछ ऐसी चीज़ जो हमेशा होती है, उसमें आप हमेशा यूज़ करते हैं सिंपल प्रेजेंट टेंस को। जहां आप स्ट्रक्चर क्या बात करते हो भाई, सिंपल प्रेजेंट यानी सिंपल टेंस है, यानी इंडेफिनिट टेंस है, हमेशा वी वन यूज होगा, सब्जेक्ट आएगा और ऑब्जेक्ट आएगा, राइट right? यानी आपको सिर्फ फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब पे ध्यान देना है, that's it. First form of verb आपको ऑप्शन बी और ऑप्शन सी में दिख रहा है, राइट right? क्योंकि ईडी लग गया तो डेफिनेटली ये कुछ पास्ट में चला गया। हैड लाइक्ड है, हैड आपने देखा हुआ है हेल्पिंग वर्ब, डेफिनेटली ये पास्ट में आता है, यहाँ तो नहीं आने वाला। तो इस तरीके से आपको ये क्लियर हो गया है कि लाइक और लाइक्स में से आंसर आने वाला है। अब हम हर एक बच्चे की बात कर रहे हैं, यानी हम सिंगुलर बोल रहे हैं, एवरी किड, हर एक बच्चे को, तो आप सिंगुलर के साथ ऑब्वियसली एस वाला यानी कि likes option number C use करोगे। So every kid likes chocolates, clear. So आपको क्या ध्यान में रखना है, आपको सिर्फ ये ध्यान में रखना है, अगर कोई भी चीज़ जो सच्चाई है, यूनिवर्सल ट्रुथ है, कोई चीज़ जो हैबिट है, कोई फैक्ट है, वो सब चीज़ों में आप सिंपल प्रेजेंट टेंस का उपयोग करते हैं और इस तरीके से आपका answer option number C likes हो जाना चाहिए। डन, ओके। अब हम नेक्स्ट चीज़ देखने वाले हैं कि जो लाइक वर्ब है इसके वर्ब फॉर्म्स क्या हैं। यानी अगर आपको कोई भी सिंपल um, पास्ट में पॉजिटिव सेंटेंस बनाना है तो आपको सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब की ज़रूरत पड़ेगी, और अगर आप कोई परफेक्ट टेंस यूज़ करेंगे तो वहाँ थर्ड फॉर्म की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है। तो जो भी चीज़ें जो भी बच्चे नहीं समझ पा रहे क्या है second form third form, please introduction वाला वीडियो हमेशा देखा करो, इसीलिए आपके पास एक प्रॉपर टाइम टेबल रहता है। तो आप हमेशा कोशिश कीजिए कि आप 10 बजे जो है मंडे ट्यूसडे वेंसडे सारे इंग्लिश के वीडियोस के लिए रेडी रहें। आप नाइन्थ स्टैंडर्ड को बिलोंग करते हैं तो 10 बजे, अगर टेंथ को है तो थोड़ा लेट आता है वीडियो। क्लियर? ओके चलिए। सो लाइक जो है इसका पहला फॉर्म यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब वही होगा लाइक, क्योंकि ओरिजिनल फॉर्म ऑफ वर्ब को ही हम वी वन बोलते हैं। वी टू हो जाएगा लाइक्ड यानी कि past form second form of verb, और वी थ्री भी होता है लाइक्ड। यानी कि आपको क्या ध्यान में रखना है, मैं कोशिश करूंगी यहाँ पे कि हम लिखते चलें ताकि लास्ट में हम रिवाइज कर सकें। तो लाइक में ईडी जोड़कर आपका बन जाता है सेकेंड और थर्ड फॉर्म, यानी like liked like. Clear? Okay चलिए नेक्स्ट बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। We blank Ramesh in town a few days ago. We blank, यहां बात हो रही है सी यानी देखने की। रमेश को टाउन में कुछ दिनों पहले, क्या यहाँ पे नॉट लगा है? नहीं, मतलब देखना है हमने, ऐसा बोल रहे हैं। तो कुछ दिनों पहले जो चीज है वो क्या पास्ट कहलाएगी? डेफिनेटली, राइट। अब आप क्या बोल रहे हो यहाँ पर, आप बेसिकली ये बोल रहे हो कि कुछ दिनों पहले शहर में, टाउन में हमने रमेश को देखा था, है ना, पास्ट यही बोलना चाह रहे हो। तो यहां आप क्या यूज करोगे? डेफिनेटली आप यूज करोगे सिंपल पास्ट टेंस।
अब यहाँ जब सिंपल है तो we one होना चाहिए, बट हमने कहानी पढ़ी हुई है कि सिंपल पास्ट अकेला टेंस है, जो अलग चलता है वो यूज करता है सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब। यानी अगर आप सी को जानते हैं एस डबल ई सी, तो आपको सिर्फ देखना है कि कहाँ पर एक सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब दिया है जो कि होने वाला है सॉ। साथ ही साथ आपको डिड सी दिया हुआ है तो we did see Ramesh in town a few days ago नहीं होता है, क्योंकि डिड का इस्तेमाल आप सिर्फ नेगेटिव एंड इंटेरोगेटिव में करते हो, है ना। तो यहाँ पर डिड सी तो खुद ही गलत है। रही बात डिड सॉ की, भाई नहीं हो सकता एक साथ, क्योंकि डिड भी सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब है, सॉ भी सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब है, दो सेकंड फॉर्म हम एक साथ यूज नहीं करेंगे, इसीलिए आपका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। हमने हर तरीके से इसको चेक कर लिया है तो आपको आपका आंसर मिल गया, we saw Ramesh in town a few days ago. कुछ दिनों पहले हमने रमेश को टाउन में देखा था। क्लियर? सो आपका आंसर क्या हो गया, option number B. I hope clear हो गया है कैसे आया है ये आंसर। बेसिक क्वेश्चंस हैं, कोशिश करनी है कि beginner level ध्यान से कर ले ताकि इंटरमीडिएट और अचीवर्स में दिक्कत ना आए। डन? ओके, चलिए अब हम बात करेंगे नेक्स्ट यानी सी देखने के वर्ब फॉर्म्स को। तो वी वन होता है ऑब्वियसली ओरिजिनल सी, वी टू हो जाता है सॉ और वी थ्री हो जाता है सीन। ठीक है, सी सॉ सीन, यानी अगर आपको परफेक्ट टेंस यूज करना है तो आप डेफिनेटली सीन लिखेंगे, had seen, has have seen. और रही बात आपके सेकंड फॉर्म सिंपल पास्ट में सॉ और ओरिजिनल है सी, तो आप यहाँ पे नोट कर लेते हैं हम ताकि लास्ट में हम रिवाइज कर लें। See saw seen, that's it. Okay, चलिए बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। The play was not very good, I blank it very much. जो प्ले था, जो नाटक था, वो अच्छा नहीं था, ठीक है, it was not very good यानी इतना खास नहीं था। I blank it very much, I enjoy की बात हो रही है। अब बताओ प्ले की बात कर रहे हैं कि इतना खास नहीं था, तो डेफिनेटली यही बोलोगे कि मैंने एंजॉय नहीं किया, राइट। अभी नेगेटिव बनाने के लिए हमें पता है हम क्या करते हैं, हम हेल्पिंग वर्ब जो भी होता है उसके बाद नॉट को प्लेस कर देते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो वही चीज चेक कर लो कहीं पे हेल्पिंग वर्ब के पहले तो नहीं है। तो डिडंट यानी डिड नॉट, ठीक है, डिड हेल्पिंग वर्ब है नॉट, डिड एंजॉय अभी हो ही नहीं सकता डिड एंजॉय पहली बात तो, क्योंकि डिड के बाद नॉट लगाना जरूरी है या फिर इसका कुछ क्वेश्चन मार्क समथिंग बनाना जरूरी है, क्योंकि डिड पॉजिटिव में यूज नहीं करते, तो ये खुद ब खुद गलत है। Did not enjoyed, did not के बाद हमें पता है कि हम अगर पास्ट की बात करें ये होता है स्ट्रक्चर। अब हमें यहाँ चाहिए होता है हेल्पिंग वर्ब ताकि हम नॉट को प्लेस कर सके, वर्ब का second form plus object. But हमें पता है कि सिंपल पास्ट में हम डिड को रखते हैं, डिड खुद we to है, इसीलिए हम यहाँ पर we one का इस्तेमाल करते हैं। तो डिड नॉट एंजॉयड नहीं हो सकता, we one चाहिए, तो ऑप्शन सी तो खुद ब खुद गलत है।
डी है वॉज नॉट एंजॉय, भाई वॉज नॉट नहीं होता है, वॉज के साथ तो हम आई एन जी वाला लगाते हैं ना, V one I N G, past continuous tense, was were V one I N G, clear. So बचता क्या है option number A, that is did not enjoy, यानी मैंने उसको इतना खास कुछ एंजॉय नहीं किया क्योंकि प्ले अच्छा नहीं था, ठीक है। सो ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर हो जाता है। आई होप आपको आपका आंसर मिल गया था। डन, ओके चलिए। सो इस तरीके से आपके पास क्या है, आपके पास वर्ब है एंजॉय। फटाफट से देख लेते हैं कि एंजॉय का फर्स्ट फॉर्म और सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म तो पता ही है, सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म क्या होता है, बहुत आसान है। जैसे कि लाइक पढ़ाना वैसे का वैसा, इंजॉय वी टू हो जाएगा इंजॉयड, वी थ्री हो जाएगा इंजॉयड, यानी कि आपके पास वर्ड्स आ गए हैं इंजॉय, इंजॉय का हो जाएगा इंजॉयड, और यहीं पे मैं लिख देती हूँ तब बड़ा है, ओके यहाँ लिख लेते हैं इंजॉयड, ठीक है। सो इस तरीके से आपके पास हो गया like like like, see saw seen, enjoy enjoyed enjoyed, done. Okay चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट यानी फोर्थ क्वेश्चन की। We blank John this afternoon. अभी वी ब्लैंक जॉन नहीं पता, पर दिस आफ्टरनून बोला है इस दोपहर, है ना, मतलब आज के दिन की बात हो रही है। वी विजिट्स हो ही नहीं सकता बिकॉज वी प्लूरल है, विजिट सिंगुलर के साथ यूज होता है तो हटा दो। वी हैव विजिटेड, अच्छा हैव है, हैज हैव है तो डेफिनेटली प्रेजेंट है, और फिर आपको दिया हुआ है विजिटेड जो कि होता है वी थ्री। अभी प्रेजेंट है और वी थ्री मतलब हेल्पिंग वर्ब है, हैव और वी थ्री यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट है, है ना। फिर है are visiting, we are visiting, हम विजिट कर रहे हैं दिस आफ्टरनून। अच्छा ठीक है, अभी प्रेजेंट परफेक्ट की बात करते हैं, वी हैव विजिटेड, तो भाई दिस आफ्टरनून नहीं बोलते, है ना, क्योंकि आफ्टरनून जा चुका है, तो आप बोलते हैं कि हम विजिट कर चुके थे, है ना, तो दिस बोल रहे हो मतलब आप विजिट करने वाले हो। So definitely option number C ज्यादा अच्छा है, ऑप्शन नंबर बी गलत है क्योंकि आर विजिटिंग है प्रेजेंट कंटिन्यूअस। नेक्स्ट है we visit John this afternoon नहीं होता है, विजिट तब करते हैं जब आप हमेशा ही विजिट करते हो, कुछ ऐसा मिलता जो हैबिट या रेगुलरिटी की बात करता, तो ऑप्शन नंबर डी भी गलत है, यानी आपका आंसर हो जाएगा option number C. We are visiting John this afternoon, हम इस दोपहर को यानी प्रेजेंट में जॉन के घर जा रहे हैं। आर विजिटिंग, आर प्लूरल है, वी प्लूरल है, परफेक्ट, क्लियर। यानी कि कौन सा टेंस हो गया ये, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस हो गया, जहां हम यूज करते हैं सब्जेक्ट। देखो नॉर्मली सिंपल टेंस जो होता है उसमें हम वी वन यूज करते हैं ऑब्जेक्ट, जैसे कंटिन्यूअस हो जाता है हम इसको वी वन आई एन जी बना देते हैं, आई एन जी बना देते हैं, तो यहाँ पर हम यूज कर रहे हैं हेल्पिंग वर्ब। जब भी हमें प्रेजेंट के लिए हेल्पिंग वर्ब यानी आई एन जी चाहिए होता है हम टू बी के पास जाते हैं, आई एन जी के लिए हमेशा टू बी के पास जाते हैं, टू बी के पास प्रेजेंट के लिए इज एम आर है। अभी ये चीज इतनी फटाफट तभी ध्यान में बैठेगी जब इंट्रोडक्शन वीडियो देख कर आए हो, क्लियर। सो आपका ये हो जाता है प्रेजेंट कंटिन्यूअस का स्ट्रक्चर, आई होप क्लियर है। सो आंसर हो गया आर विजिटिंग, डन। ओके चलिए अब विजिट के भी हम देख लेते हैं वर्ब फॉर्म्स बड़े आसान हैं, वैसे ही हैं जैसे कि आप लाइक का पढ़ चुके हो, जैसे कि आप एंजॉय का पढ़ चुके हो। That is visit, V two होता है विजिटेड, वी थ्री भी होता है विजिटेड, ठीक है। तो आसान है, ध्यान में रखना, हो जाता है विजिट, विजिटेड और विजिटेड। इजी, नोट डाउन करते चलना है। नेक्स्ट बात करेंगे फिफ्थ क्वेश्चन की। The next session blank on twenty eighth of April. अगला जो सेशन है, अगला सेशन 28 अप्रैल को। अभी अगला सेशन है और बात हो रही किसकी, चालू होने की, बिगिन होने की। अच्छा ठीक है, अगला सेशन तो भाई फ्यूचर की बात करेगा, तो अगला सेशन चालू होगा ट्वेंटी एट्थ ऑफ अप्रैल को। जब भी आप ये बोल रहे हो तो आप डेफिनेटली फ्यूचर की बात कर रहे हो, क्योंकि आप अगले सेशन की बात कर रहे हैं। फ्यूचर में हम आ जाते हैं चारों के पास, एक हो जाता है आपका सिंपल, एक हो जाता है कंटिन्यूअस, एक हो जाता है परफेक्ट और एक हो जाता है परफेक्ट कंटिन्यूअस। अभी आप बोल रहे हो कि अगला सेशन चालू होगा, ठीक है, आप ना तो यहाँ कंप्लीट होने की बात कर रहे हो, ना ही लगातार चलने की बात कर रहे हो, ठीक है, तो लगातार नहीं है तो कंटिन्यूअस परफेक्ट कंटिन्यूअस क्लियर हो जाता है, और खत्म भी नहीं हो रहा है, सिर्फ एक्शन का नॉर्मली बात किया है तो हो जाता है सिंपल फ्यूचर। अब सिंपल फ्यूचर का क्या होता है, सब्जेक्ट फ्यूचर के लिए लगाओगे विल, सिंपल है तो वी वन ही रहेगा और ऑब्जेक्ट, यानी विल और नॉर्मल यानी बिगिन होना चाहिए। विल बिगिन कहाँ है, ऑप्शन नंबर डी में, तो आपका आंसर हो जाता है विल बिगिन। बाकी ऑप्शंस पे ध्यान देने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। Clear? So the next session will begin on twenty eighth of April. अगला सेक्शन सेशन अट्ठाईस अप्रैल से स्टार्ट होगा। क्लियर? सो आपका आंसर क्या हो गया, option number D. I hope clear हो गया है और स्ट्रक्चर भी रिवाइज हो गया है। अब पढ़ते हैं बिगिन के जो वर्ब फॉर्म्स हैं थोड़े अलग हैं। बिगिन सेकेंड फॉर्म होता है बिगैन, थर्ड होता है बिगन। अगर आपको ये दोनों याद रहते हैं पर आप ये कंफ्यूज हो जाते हो कि सेकंड कौन सा है और थर्ड फॉर्म कौन सा है, सेकंड पहले आता है, ठीक है, तो ए भी तो पहले आता है और यू बहुत बाद में आता है और थर्ड फॉर्म भी बाद में आता है, इसीलिए ए वाला पहले बिगैन फिर बिगन, ऐसे ध्यान में रख सकते हो। सो बिगिन बिगैन बिगन लिख लेते हैं यहाँ पर, आपको मिल गया नेक्स्ट वर्ब फॉर्म। क्लियर है? आई होप अच्छे से ध्यान में रहेगा। Like like like, see saw seen, enjoy enjoy enjoyed, visit visited visited और begin began begin. Done. Okay, चलिए अब बात कर सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट आ जाते हैं सिक्स्थ पे। After walking a few steps in the garden my brother blank some strange creature. कुछ कदम चलने के बाद गार्डन में कुछ कदमों के मतलब हम कुछ देर तक चले, ठीक है, आप गार्डन में एंटर हुए, थोड़ी दूर तक चले, उसके बाद क्या हुआ, मेरे भाई को कुछ स्ट्रेंज क्रीचर यानी बहुत ही अजीब सा कोई प्राणी, क्या हुआ भाई, सेंस हुआ। अच्छा, मेरे ब्रदर ने कुछ सेंस किया, महसूस किया कि कुछ तो अजीब सा कोई प्राणी है उसके बारे में। So after walking a few steps यानी कोई चीज हो चुकी है उसके बाद, my brother sensed some strange creature, sense, senses, has been senses. देखो यहाँ पे दो तरीके हैं, यहाँ तो आप समझ जाओ टेंस कौन सा है, फिर ऑप्शंस को ध्यान में रखते हैं। क्या दिया हुआ है, सेंस सेंसेस यानी कि ये प्रेजेंट होना चाहिए, Simple present. Has been senses नहीं होता है, यहाँ पर वी थ्री आता, sorry V one I N G आता, ठीक है, क्योंकि वी थ्री तो ऑलरेडी बीन है। क्लियर? सो इस तरीके से यहाँ पर हैज बीन सेंसिंग होता तो हम ध्यान में रखते, बट ये गलत ही है, खुद में ही गलत है, स्ट्रक्चर ही गलत है, है ना। अभी यहाँ बात करते हैं हम, ये होता क्या वैसे, हैज बीन सेंसिंग, हैज है प्रेजेंट, बीन है वी थ्री परफेक्ट और आई एन जी है तो कंटिन्यूस, यानी present perfect continuous. Clear? Okay, चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि ये क्या प्रेजेंट होगा, और अगर सेंस्ड होगा तो ये सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब है, यानी ये पास्ट हो जाएगा। देखो आपने क्या लिखा है, आफ्टर वॉकिंग, कोई चीज ऑलरेडी हो चुकी थी उसके बाद की बात कर रहे हो, यानी पक्का ये पास्ट की बात कर रहे हो। कुछ कदम चलने के बाद मेरे भाई को कुछ अजीब से क्रीचर के बारे में महसूस हुआ था, है ना। सो आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी सेंस्ड। इजी। या तो ऑप्शंस एलिमिनेट करो या फिर ऑप्शंस में क्लियर कर लो कि क्या प्रेजेंट की बात कर रहा है क्या पास्ट। अब यहाँ प्रेजेंट होगा कि पास्ट होगा, कॉमन सेंस कहता है आफ्टर वॉकिंग, यानी कोई चीज ऑलरेडी हो गई थी उसके भी पहले हम बात कर रहे हैं। सो आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी second form of verb simple past. Simple past का स्ट्रक्चर क्लियर है, सिंपल है तो वी वन होना चाहिए, बट सिंपल पास्ट अकेला है जो वी टू यूज करता है अपने पॉजिटिव में, subject V two other part of the sentence. Clear? Okay, चलिए अब फटाफट से देखते हैं सेंस का जो वर्ब फॉर्म है, बड़ा आसान है, वही है sense, sensed, sensed. Clear? So V two हो जाएगा सेंस्ड, वी थ्री भी सेम है सेंस्ड। तो यहाँ पे लिख लेते हैं सेंस, सेंस्ड और सेंस्ड, हो गए आपके सारे वर्ब फॉर्म्स। डन। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, seventh. It is cold, I blank close the window. ठंड है, इट इज कोल्ड, ठीक है, अभी ठंड है। I blank close the window, I do not, I have close, I will, I has. अभी देखो सबसे पहली बात तो ऑप्शंस खुद ब खुद इतने गलत गलत हैं कि आप इजीली आंसर अपना आइडेंटिफाई कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे आपको बहुत क्लियर हो सकता है कि भाई बहुत ज़्यादा ठंड है तो क्या बोलोगे कि मैं खिड़की जो है वो बंद कर देती हूँ। तो ये आप फ्यूचर में बात करोगे। जब भी आप कोई चीज़ का एकदम से आम, एक तरीके से क्या लेते हो, डिसीजन लेते हो, है ना, स्पॉन्टेनियसली जो डिसीजन लेते हो उसमें आप सिंपल फ्यूचर यूज करते हैं। पढ़ा है हमने पिछले वीडियो में। तो स्पॉन्टेनियस यानी अभी मैं जस्ट नेक्स्ट क्या करूंगी, तो भाई ठंड है मैं खिड़की बंद कर देती हूँ, यानी कि मैं खिड़की बंद कर दूंगी फ्यूचर में, आने वाले कुछ सेकंड्स में फ्यूचर है। सो यहाँ पर डेफिनेटली सिंपल फ्यूचर की बात हो रही है। और साथ ही साथ आपको फ्यूचर में अगर नहीं भी सिंपल भी क्लियर नहीं है, सिर्फ फ्यूचर भी क्लियर है, तो फ्यूचर का एक ही आपको ऑप्शन दिख रहा है। साथ ही साथ अगर आप बाकी की बात करते हो, क्या दिया है, I do not close the window, I have close the window, I have close the window क्या होता है, है ना। फिर है आई हैज, आई हैज तो यूज ही नहीं कर सकते, यानी आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी है, that is I will close the window, यानी subject will other part of the sentence जो कि है simple future tense. Done. So answer क्या हो जाता है, option number C will. Clear? Alright, चलिए अब हम बात करेंगे यहाँ पर कौन सा वर्ब फॉर्म है। यहाँ पे वर्ब फॉर्म है क्लोज, तो क्लोज के हम वर्ब फॉर्म्स देख लेंगे, ठीक है। सो क्लोज के तीनों वर्ब फॉर्म्स देखते हैं। ऑब्वियसली बड़ा आसान है, क्लोज सेकंड फॉर्म होता है क्लोज्ड, थर्ड फॉर्म होता है क्लोज। तो आज थर्टी वर्ब फॉर्म्स याद करके जाना है, ठीक है। सो क्लोज, क्लोज्ड, क्लोज्ड, ये ध्यान में रखना है। सो हो जाएगा क्लोज, क्लोज्ड और क्लोज्ड, ठीक है, क्लियर। सो इस तरीके से आपकी क्या स्पेलिंग हो जाती है, closed, closed, closed. I hope अब क्लियर है, ठीक है। सो इस तरीके से आपके पास क्या आ जाता है, next verb form. Done, okay. चलिए अब बात करते हैं एट्थ क्वेश्चन की। The house blank before we reached there. सबसे पहली चीज तो यहाँ देख लो, ऑलरेडी एक ईडी फॉर्म यानी वी टू प्रेजेंट है और हमें पता है क्या लिखा है, बिफोर वी रीच देयर, हमारे पहुंचने के पहले, है ना। ये पहुंचने का काम पास्ट में हुआ है, यानी पास्ट में कोई चीज ऑलरेडी हुई, उसके पहले कोई एक्शन स्टार्ट होके खत्म हो जाता है या लगातार चलता है, जो भी है, वहां डेफिनेटली कुछ ना कुछ परफेक्ट की बात हो रही है। और क्योंकि ये पास्ट है तो पास्ट तो है ही। अब यहाँ बस परफेक्ट है कि परफेक्ट कंटिन्यूअस है, वो ऑप्शंस में से देख लेंगे। द हाउस सेल की बात हो रही है, यानी बिक चुका था, है ना। The house has sold, had been sold, sold, sell. अच्छा ठीक है, यहाँ पे कुछ भी आईएनजी नहीं है, डेफिनेटली ये पास्ट परफेक्ट है। पास्ट परफेक्ट में क्या होता है, कोई एक्शन पास्ट में स्टार्ट होकर खत्म हो गया होता है एक और पास्ट के एक्शन के पहले, यानी हमारे पहुंचने का एक्शन पास्ट में हुआ, उसके पहले ही जो घर है वो बिकना, बिक चुका था, यानी बिकना स्टार्ट हुआ और बिक भी चुका था। क्लियर। सो यहाँ आप बात करोगे पास्ट परफेक्ट की, पास्ट है तो सब्जेक्ट और other part of the sentence तो हो गई, साथ ही साथ परफेक्ट है तो क्या होगा, थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब। और जब भी हमारे पास थर्ड फॉर्म होता है हम टू हैव की फैमिली के पास जाते हैं। टू हैव के पास पास्ट में सिर्फ एक ही हेल्पिंग वर्ब है, वो है हैड। तो हैड वी थ्री पे हमें नजर रखनी है बस, ठीक है। जहां पे भी हैड है पहले तो वो देख लो, हैड सिर्फ एक में दिया हुआ है, हैड बीन सोल्ड। तो अब ये लगने वाला है ना कि हैड बीन सोल्ड क्या है, मतलब यहाँ पर तो हमें पता है कि ये सिर्फ हैड और वी थ्री होना चाहिए। तो देखो एक आपने वॉइस करके टॉपिक पढ़ा होगा which is active passive voice. तो पैसिव वॉइस में वहां पर had been V three structure होता है। अब वहां वॉइस पढ़ने के लिए हमें और एक घंटा चाहिए, ठीक है, तो डेफिनेटली अभी वो तो डिस्कस नहीं करेंगे, बट आपको ये तो क्लियर हो रहा है ना यहाँ पे हैड और वी थ्री मिल रहा है, डेफिनेटली यही होने वाला है। बिकॉज जब भी हम वॉइस की बात कर रहे होते हैं ना, हम थोड़ा चेंज कर देते हैं चीज़ों को, तो वहाँ पर स्ट्रक्चर्स में थोड़े बहुत चेंजेस आते हैं। जब वॉइस पढ़ेंगे क्लियर हो जाएगा, जिनको ऑलरेडी पता है बहुत अच्छी बात है, जिन्हें नहीं पता टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर बस ये ध्यान रखो, आपको हैड और सोल्ड दिख रहा है ना, दैट्स इट. इससे अलावा और कोई बेस्ट ऑप्शन है क्या? नो। सो ये पैसिव वॉइस के हिसाब से दिस इज द स्ट्रक्चर, इसीलिए आपका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। क्लियर? ऑलराइट, चलिए अब यहाँ हम बात करने वाले हैं about what, about the verb form. तो फटाफट से वर्ब फॉर्म देख लेते हैं। किसका देखेंगे भाई वर्ब फॉर्म? ऑब्वियसली सेल का। क्लियर? सो सेल का वर्ब फॉर्म होने वाला है sell, sold, sold. I hope sold आपने सुना होगा, ठीक है, तो बहुत आसान है याद रखना। सेल वी टू सोल्ड और वी थ्री भी सोल्ड, सो हो जाएगा सेल, सोल्ड, sold. Easy. So verb forms I hope ध्यान में आते जा रहे हैं। जैसे ही हम नेक्स्ट uh, यानी कौन सा भाई नाइन्थ क्वेश्चन टेंथ तक पहुंच जाएंगे ना तो मैं रब कर दूंगी, तब हम रिवाइज करेंगे, फिर नेक्स्ट टेन, फिर next ten. We blank her since she left this society for the job. क्या दिया हुआ है? जॉब के लिए। ओके ठीक है, हम वट एवर हर सिंस, जब से, सिंस क्या होता है एक स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ टाइम, जब से she left, left क्या है? लेफ्ट है V two, second form of verb, left this society for a job. अच्छा, जब से वो ये सोसाइटी छोड़कर जॉब के लिए छोड़कर गई थी, या गई है कहना चाहिए, गई थी, ठीक है, जा चुकी है, ठीक है, सो पास्ट हो चुका है। सो सिंपल पास्ट टेंस जो है उसके बाद तक we not आया है नेगेटिव और सी यानी कि देखने की बात हो रही है। अच्छा, जब से वो ये सोसाइटी नौकरी के लिए छोड़कर गई थी तब से हमने उसको देखा नहीं है, ठीक है। देखो, अगर आप कोई भी चीज ये बोलना चाह रहे हो कि स्टार्ट तो पास्ट में हो गई थी और खत्म भी हो गई थी शायद, बट उसका असर प्रेजेंट में है, अभी भी वो चीज वैसी की वैसी है, तो हम क्या बोलते हैं? हम उसे बोलते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, है ना। तो इसीलिए यहाँ पर ये प्रेजेंट परफेक्ट होना चाहिए। ऐसे क्वेश्चंस ही होते हैं जो सबसे ज्यादा गलतियां कराते हैं कि ये प्रेजेंट होगा कि पास्ट होगा। देखो, हम उससे नहीं मिले ना, जब से वो जॉब छोड़ के गई है तब से ही नहीं मिले उससे, राइट। तो तब से मिले अभी तक नहीं हो ना, अभी भी नहीं मिले हो, तो अभी प्रेजेंट है, प्रेजेंट में भी वो काम वैसा ही है कंप्लीट, तो इसीलिए प्रेजेंट परफेक्ट। डन। सो जब हमने पढ़ा था ना कि something that started in the past but its memory still last in our minds और it still has its effects on in present, तो हम प्रेजेंट परफेक्ट बोलते हैं। तो यही है भाई। अब प्रेजेंट परफेक्ट में क्या होता है? सब्जेक्ट है, ठीक है, परफेक्ट होगा तो V three plus object, V three है तो हम टू हैव फैमिली के पास जाएंगे, प्रेजेंट के लिए होता है हैज और हैव, ठीक है। फटाफट से देख लो यहाँ पर अब क्या है, नॉट है, नेगेटिव है, तो यहाँ थोड़ी सी जगह लेनी पड़ेगी, not V three plus other part of the sentence. Clear? So यहाँ पर आपके पास क्या है, सब्जेक्ट we है तो पक्का हैव होगा, तो हैज हटा दो तो हो जाएगा सब्जेक्ट हैव, यानी we have not, V three see का वी थ्री अभी तो पढ़ा सीन, सो सीन और other part of the sentence her है, her since she left, so we have not seen, have not कहाँ दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए, तो इसको टिक कर दो। अब हम बात करने वाले हैं किसकी, वर्ब फॉर्म्स की। देखो ऑलरेडी इसमें जो सी दिया हुआ है उसकी हम पहले ही बात कर चुके हैं, देख सकते हो यहाँ पर सेकंड वाला सी सॉ सीन है ना। बट हमें यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज बात करनी है, फटाफट से रिवाइज कर लिया कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस और पास्ट परफेक्ट टेंस में डिफरेंस क्या है। Present perfect tense, the action started in the past but it still has its effects in present, और past perfect, the action happened in the past before an action in the past, है ना। कोई भी एक्शन पास्ट में स्टार्ट होकर खत्म हो गया और फिर कोई पास्ट में एक्शन हुआ, दैट इज पास्ट परफेक्ट। कोई भी एक्शन पास्ट में होकर खत्म हुआ है बट उसका असर आज भी प्रेजेंट में है, तो प्रेजेंट परफेक्ट। क्योंकि उसको नहीं देखने वाली जो बात हो रही है ना, we have not seen her, ठीक है, उसको नहीं देखने वाली बात आज भी प्रेजेंट है, भले आपने उसको तब से नहीं देखा है बट आज तक नहीं देखा है ना, इसलिए आप उसको प्रेजेंट परफेक्ट बोलोगे। क्लियर? ओके, चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट यानी टेंथ क्वेश्चन की। It blanks a lot in winters in Shimla.
सर्दियों में स्नो की बात की गई है। अच्छा, बहुत ज़्यादा बर्फ गिरती है, बहुत ज़्यादा स्नोफॉल होता है सर्दियों में, कहाँ पर? शिमला में। अब ये हमेशा होगा ना, सर्दियाँ हमेशा आती है कि सिर्फ एक ही बार आई थी कभी ज़िंदगी में? हर साल आती है। यानी ये यूजुअल जो एक्शन है या हमेशा रेगुलर की बात कर रहा है, रेगुलर एक्शंस, इन सब के लिए हम सिंपल प्रेजेंट टेंस की बात करते हैं। सिंपल है तो क्या हो जाएगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ठीक है, प्लस जो भी other part of the sentence, right. और कोई अभी यहाँ पर प्रेजेंट पॉजिटिव है क्या? हाँ, तो पॉजिटिव में कोई वर्ब फॉर्म आएगा नहीं। सबसे पहले जिसमें भी वर्ब फॉर्म है वो हटा दो, आईएनजी होगा नहीं, ठीक है। स्नोज वी वन है और इसमें सारे हेल्पिंग वर्ब्स हैं, यानी कि आपको सीधे सीधे ऑप्शन नंबर बी ही टिक करना है। और इट वैसे भी सिंगुलर है तो एस वाला ही यूज करोगे तो snows. Clear? So it snows a lot in winters in Shimla, इतना आसान है। डन, ओके। चलिए अब फटाफट से देखते हैं स्नो वर्ड अगर वर्ब के फॉर्म में यूज हो रहा है तो कैसे यूज होगा। स्नो, स्नोड, स्नोड, ठीक है। वी वन होगा स्नो, we to होगा स्नोड, वी थ्री होगा स्नोड। फटाफट से यहाँ लिख देते हैं तो स्नो, स्नोड, ठीक है, V one, V two, V three, snow, snow, snowed. अब फटाफट से रिवाइज कर लो। लाइक का like, liked, see, saw, seen, enjoy, enjoyed, enjoyed, visit, visited, visited, begin, began, begun, A पहले आएगा फिर यू आएगा, sense, sensed, sensed, close, closed, closed, sell, sold, sold, snow, snowed, snowed. यानी कि अगर आपको ध्यान से देखना है तो see, saw, seen, begin, began, begun और सेल, सोल्ड, सोल्ड के अलावा बाकी सब में ईडी लग रहा है वी टू वी थ्री में, ठीक है। तो वो आपको अलग से रख लेना है, आप अलग फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो या फिर नोट डाउन कर लिया हो तो बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पर see, saw, seen, begin, began, begun और सेल का सोल्ड, सोल्ड है, सेल्ड, सेल्ड नहीं है। बस ये तीन अलग हैं, वो ध्यान में रखना, बाकी एक जैसा फॉर्मेट फॉलो करते हैं। क्लियर? सो इस तरीके से आपके जो वर्ब फॉर्म्स का एक रिवीजन है वो हमने कुछ वर्ड्स के लिए कर लिया। अब फटाफट से बात करेंगे इलेवेंथ क्वेश्चन से, फिर नेक्स्ट जो वर्ब फॉर्म्स है वो पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ I guess nine verb forms आपको क्लियर हो गए। डन, ओके। चलिए अब बात करते हैं किसकी, नेक्स्ट यानी कि इलेवेंथ क्वेश्चन की। Since Monday he blank working on this project. अच्छा, सबसे पहली बात तो यहाँ आईएनजी है और मंडे से, अच्छा ठीक है, मंडे से स्टार्ट हो गया है और कंटिन्यूसली की बात हो रही है। डेफिनेटली यहाँ पर प्रेजेंट कोई भी नॉर्मल कंटिन्यूस नहीं, परफेक्ट कंटिन्यूस होगा, है ना। तो कोई भी परफेक्ट कंटिन्यूस होगा अगर, सो कंटिन्यूस का काम तो कर लिया वर्किंग ने, रही बात परफेक्ट की तो बीन होगा पक्का, हमें पता है। अब देख लेते क्या दिया है। तो ऑप्शंस में दिया है is, was, has been, had, एक ही जगह दिया हुआ है हैज, वो है option number C, has been. तो मंडे से इस प्रोजेक्ट पे वो काम कर रहा है, है ना, मंडे से करता जा रहा है, टाइम फ्रेम दिया हुआ है तो हैज बीन और वी वन आई एन जी आगे दिया हुआ है वर्किंग, इतना आसान। सो क्या हो गया, ये प्रेजेंट परफेक्ट हुआ क्योंकि हैज दिया हुआ है और प्रेजेंट परफेक्ट का क्या होता है, सब्जेक्ट हैज या फिर हैव डिपेंडिंग क्या सब्जेक्ट है, फिर इसके साथ आप थर्ड फॉर्म यानी बीन रख देते हो, फिर मेन फॉर्म का आईएनजी और other part of the sentence. Clear? Okay, चलिए अब बात करते हैं हम किसकी, वर्ब फॉर्म की। तो आंसर तो हो गया भैया ऑप्शन नंबर सी। बात कर रहे हैं वर्क, जो कि यहाँ पर वर्किंग दिया हुआ था ना, बहुत आसान है, वर्क वर्कड वर्कड, तो ये वही लिस्ट फॉलो कर रहा है। सो क्या हो जाएगा, वर्क वर्कड और work. Clear? So work worked work, nothing new, done. Okay चलिए next question. Ravi demonstrated the plans we blank. Ravi ने क्या किया, डेमोन्स्ट्रेट यानी कि दिखाना, डेमो देना कहते हैं ना, तो डेमोन्स्ट्रेट से आता है डेमो। सो रवि ने डेमो दिया या डेमोन्स्ट्रेट किया जो भी प्लान्स थे। We had been preparing, were preparing, prepared, had prepared, यानी कि हम जो प्लान्स जो है बना रहे इतने टाइम से, वो रवि ने क्या किया, डेमोन्स्ट्रेट किया, राइट। सो आप यहाँ पे कितना आसान है, क्या टिक कर दोगे, ऑब्वियसली हैड प्रिपेयर्ड। कैसे हैड प्रिपेयर्ड, क्योंकि डेमोन्स्ट्रेटेड हो गया वी टू, और ये जो है हमने, अम, ऐसा बोल रहे हो आप कि एक एक्शन स्टार्ट हुआ कि आपने प्लान बनाना स्टार्ट किया, प्लान बनाकर खत्म कर दिया, उसके बाद ही तो कोई उसका डेमो देगा, राइट। सो रवि ने जो हमने प्लान्स बनाकर खत्म कर दिए थे उसको डेमोन्स्ट्रेट किया था, यानी ये सिंपल पास्ट, तो ये हो जाएगा पास्ट परफेक्ट। अब तो आसान हो गया होगा, राइट। सो आंसर क्या हो जाना चाहिए, आंसर हो जाएगा subject had V three plus other part of the sentence, had prepared, क्योंकि प्रिपेयर का वी थ्री होता है प्रिपेयर्ड। डन। सो आंसर हो गया आपका option number D, past perfect. बाकी पे ध्यान देने की जरूरत नहीं है because you already understood by reading the sentence itself that it is past perfect. Done. Okay चलिए अब बात करेंगे वर्ब फॉर्म्स की। यहाँ पर दो वर्ब्स दिए हुए हैं, एक है प्रिपेयर, एक है डेमोन्स्ट्रेट, दोनों ही एक जैसे हैं। प्रिपेयर का प्रिपेयर्ड प्रिपेयर्ड, डेमोन्स्ट्रेट का डेमोन्स्ट्रेटेड डेमोन्स्ट्रेटेड, ठीक है। सो क्या हो जाता है नेक्स्ट, प्रिपेयर प्रिपेयर्ड प्रिपेयर्ड, ठीक है। वैसे ही आपको हो जाता है नेक्स्ट वर्ड डेमोन्स्ट्रेट, यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेटेड, और यही वी थ्री में कॉमन एज इट इज, ठीक है। बहुत बड़ी स्पेलिंग है, so as it is copy paste हो जाएगा। Third form demonstrated. Clear? So prepare prepared prepare, demonstrate demonstrated demonstrated, ध्यान में रखना है। डन। ओके चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। While my sister blank to my friends, I prepared the lunch in the kitchen. While का मतलब होता है भाई उस दौरान, है ना। So while my sister blank to my friends, I prepared the lunch in the kitchen. मैंने जो है किचन में लंच प्रिपेयर कर दिया जब तक मेरी सिस्टर क्या कर रही थी, लगातार ही होना चाहिए बिकॉज वाइल बोला है ड्यूरेशन है, है ना। तो जब तक मेरी सिस्टर मेरे दोस्तों से, डॉग की बात हो रही है, बात कर रही थी, तब तक मैंने किचन में जाकर लंच प्रिपेयर कर लिया था। इजी। सो ये क्या हो जाएगा, while my sister I N G कहाँ दिया है, was talking, had been talking और हैड टॉक्ड भी हटा दो।
सो I N G है, definitely it's going to be option number B, simple normal सा पास्ट कंटिन्यूस है। जब तक मेरी बहन, ठीक है, उस वक्त जो लगातार चल रहा था तब तक मैंने प्रिपेयर कर दिया lunch. So while my sister was talking to my friends, I prepare the lunch in the kitchen. Clear? So ये हो जाएगा आपका सिंपल पास्ट कंटिन्यूस टेंस। तो पास्ट कंटिन्यूस के लिए बहुत आसान है, सब्जेक्ट कंटिन्यूस है तो वी वन आई एन जी, ठीक है, plus other part of the sentence. और पास्ट में वी वन आई एन जी है तो वी वन आई एन जी किसके पास जाएगा, टू बी फैमिली के पास। टू बी के पास पास्ट का क्या है, वॉज वर, तो हो जाएगा वॉज वर। सो ये हो जाएगा while my sister was talking to my friends, I prepared the lunch in the kitchen. Clear? So answer क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अब सबसे पहली बात किसकी बात करेंगे हम, टॉक की। बहुत आसान है, टॉक का हो जाएगा टॉक टॉक्ड टॉक, कुछ भी नया नहीं है, वही वही सब, um, चलता आ रहा है format. So it is going to be talk talked talked, ठीक है। So talk talked talk, done. Okay, चलिए next question. I blank French for 5 years. For की बात क्या होती है भाई, एक ड्यूरेशन बताता है, एक स्पेसिफिक चीज नहीं बताता, बस उतना ड्यूरेशन बताता है, तो 5 सालों के लिए। So I blank French for 5 years यानी कि क्या दिया है, स्टडी दिया हुआ है। तो मैं 5 सालों से है ना फ्रेंच पढ़ रहा हूँ, क्योंकि आपको पास्ट में कुछ नहीं पता। So this is going to be what, पढ़ने का काम स्टार्ट तो कर दिया है, कभी तो करा होगा, बट कंटिन्यूसली चल रहा है, है ना। इसे हम क्या कहते हैं, हम इसे कहते हैं भाई 5 सालों से पढ़ रहा हूँ। So this is going to be obviously option number A, which is present perfect continuous, ठीक है। सो मैं 5 सालों से फ्रेंच पढ़ रहा हूँ, अभी कभी कहीं जाके किसी मोमेंट पे खत्म होगा। क्लियर? सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब यहाँ पर ये ऑलरेडी हम वैसे देख चुके हैं, has have we three been और वी वन आई एन जी, तो वापस मैं फॉर्मेट नहीं लिखूंगी। डन। अब फटाफट से पढ़ लेते हैं किसका, स्टडी का verb form. So study studied studied, again very easy. Okay, but यहाँ ईडी कैसे लगा रहे हो ध्यान में रखना, वाई है ना तो वाई को ड्रॉप करके आई ई डी लगा रहे हो, ठीक है। Study studied studied, done, easy. Okay, next question. This time tomorrow I blank the movie in the theatre. ये जो अभी समय है, सपोज अगर अभी कितना बज रहा है, अभी बज रहा है 12:10, ठीक है। सो अभी बारह बज के दस मिनट पे कल के दिन, यानी कल के दिन बारह बज के दस मिनट पे आई वॉच का दिखा है the movie in the theatre. अभी मूवी लगातार देखोगे, है ना, तो अभी मैं देख रही होंगी, फ्यूचर की बात हो रही है और कंटिन्यूस की बात हो रही है। So this is going to be this time tomorrow I will, कहाँ दिख रहा है आपको, सिर्फ ऑप्शन नंबर बी में आई विल बी वॉचिंग। और आपको पता होना चाहिए फ्यूचर कंटिन्यूस का स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं भाई। फ्यूचर है तो सब्जेक्ट प्लस विल तो होगा ही, साथ ही साथ कंटिन्यूस है तो वी वन आई एन जी तो होगा ही। अभी वी वन आई एन जी दिख गया तो हम किसके पास जाते हैं, टू बी फैमिली के पास। टू बी फैमिली के पास प्रेजेंट के लिए चला गया इज एम आर, पास्ट के लिए चला गया वॉज वर। और रही बात बीन की, वो वी थ्री है, हम यूज नहीं कर सकते, तो टू बी की फैमिली से बी खुद उठ के आ जाता है हमारी मदद करने, तो विल बी, ठीक है, तो विल बी वॉचिंग।
डन। सो आपका आंसर हो जाना चाहिए क्या, ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि आज आप अगले दिन की बात कर रहे हो, समय अभी का बता रहे हो, यानी आज जो समय हो रहा है बारह बज के पांच मिनट जो भी है, उतने ही समय कल मैं थिएटर में मूवी देख रही होंगी, तो फ्यूचर कंटिन्यूअस। डन। ओके चलिए next question, watch watch watch, again बहुत आसान वर्ब फॉर्म हो गया है, तो आपके लिए हो जाएगा वॉच, वॉच का हो जाता है E D watched, and then again you get watched. ठीक है, आसान हो गए सारे verb forms, watch watched watched. Done. Okay चलिए next question, I could not open the door as my nephew blank it from inside. मैं डोर ओपन नहीं कर पा रहा था। देखो हम बात करते हैं जब भी कैन और कुड की, जो कि मॉडल वर्ब्स हैं, ठीक है। अगर चाहो तो नॉर्मल लेक्चर्स देख सकते हो, अभी कोई भी ऐसा उठा लो, टाइप कर देना मॉडल का कोई lecture, doubt solving, live session, कुछ भी, ठीक है। सो कैन और कुड जो है ये दोनों एबिलिटी और इनएबिलिटी के बारे में बताते हैं, कोई चीज़ करने की क्षमता, कोई चीज़ ना कर पाने की क्षमता, है ना। तो कुड तब बात करते हो जब पास्ट में कोई चीज़ आप नहीं कर पाए थे या कर पाए थे, जैसे कि I could not open the door, मैं भाई पास्ट में डोर नहीं खोल पा रहा था, inability to open the door, इसीलिए कुड पास्ट की बात कर रहा है, ठीक है, ध्यान में रखना। So I could not open the door as my nephew blank it from inside, तो मैं डोर ओपन नहीं कर पा रहा था क्योंकि मेरे नेफ्यू ने अंदर से लॉक की बात करी। अच्छा, अंदर से उसने लॉक कर दिया था, पास्ट है ना, तभी आप नहीं खोल पा रहे थे, तो फ्यूचर की बात तो करोगे नहीं, विल बी, ठीक है। अब ये nephew locked it from inside, क्योंकि सिंपल पास्ट है, वॉज लॉकिंग नहीं बोलेंगे कि अंदर से बंद कर रहा था, या हैड लॉक्ड उसने बंद कर दिया था। ओके, पास्ट में स्टार्ट करके खत्म हो चुका था बंद करने का काम और तब आप ओपन नहीं कर पा रहे थे। ऑल राइट, ओके, सो यहाँ पर आंसर जाना चाहिए हैड लॉक्ड, है ना। कि आप क्या बोल रहे हो कि मैं ओपन नहीं कर पा रहा था, ये सिंपल पास्ट हो गया। ऑब्वियसली आप सिंपल पास्ट में वी टू यूज करते हैं, बट क्योंकि यहाँ हेल्पिंग वर्ब नहीं, यहाँ मॉडल वर्ब्स का इस्तेमाल हो गया है तो कोई दिक्कत नहीं है। मॉडल वर्ब का पास्ट ही तो यूज हुआ है ना कुड, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको भूल जाओ, यहाँ पास्ट परफेक्ट ही यूज हो रहा है, दैट्स इट। सो वहाँ नेफ्यू ने डोर जो है वो बंद करके लॉक कर दिया था, पास्ट परफेक्ट, और उसके बाद आप जो है नहीं खोल पा रहे थे, सो इसीलिए had V three. Easy. So subject plus V two plus other part of the sentence. Simple past होता है जब हम बात करते हैं पास्ट परफेक्ट की, आ जाता है वी थ्री, वी थ्री के लिए जाते हो टू हैव के पास, उसके पास पास्ट के लिए हैड है, तो subject had V three had locked. Easy. Okay चलिए अब बात करते हैं हम नेक्स्ट यानी कि सेवनटीन्थ क्वेश्चन की, बट उसके पहले लॉक लॉक्ड लॉक्ड अगेन बहुत आसान वर्ब फॉर्म्स हैं, सो ये हो जाएगा लॉक लॉक्ड लॉक्ड। एक बार क्या है ये सारे अच्छे से देख लोगे और यूज कर लोगे ना तो आपको सारे वर्ब फॉर्म्स जो है वो क्लियर होते जाएंगे। डन। ओके चलिए next question, the sun blank while ago, ये अलग है। देखो जैसे आप सन मून ये देखोगे यूनिवर्सल ट्रुथ पे जाके नहीं भ्रमित हो जाना है, पढ़ लो कि ये यूनिवर्सल ट्रुथ है कि नहीं। द सन और राइज की बात की यानी उगने की, और वाइल अगो यानी थोड़ी देर पहले। अच्छा सूरज जो है थोड़ी देर पहले ही उग गया था।
अब ये यूनिवर्सल ट्रुथ नहीं है, आप हमेशा इसको यूनिवर्सल ट्रुथ नहीं बोलते हो। सन का ईस्ट वेस्ट की जो बात है वो यूनिवर्सल ट्रुथ है। तो यहाँ पर सिंपल प्रेजेंट लगाने की गलती मत करना, पढ़ लो पहले कि वो यूनिवर्सल ट्रुथ है भी कि नहीं, ठीक है। सो हैज रिजन क्या है भाई, हैज है और रिजन होता है वी थ्री, यानी ये बोल रहा है प्रेजेंट परफेक्ट, ठीक है। नेक्स्ट बोल रहा है विल राइज। सो इस तरीके से हमें ये समझ आ गया has risen has V three है तो डेफिनेटली प्रेजेंट परफेक्ट है। Will rise, will V one, यानी कि ये क्या है, सिंपल फ्यूचर, ठीक है, जो कि आपको दिमाग लगाने की भी जरूरत नहीं है, क्लियर सीधे सीधे कैंसिल कर दो, क्योंकि यहाँ पे फ्यूचर की बात नहीं हो रही, कुछ क्षणों पहले जो है सूरज उग चुका है ऐसा बोल रहे हैं। Rised, the sun rised a while ago, simple past, ठीक है, एक्शन जो है वो पास्ट में हुआ था, तो this is V two simple past. Rises नहीं, राइजेस पर टिक कर देंगे कई लोग, बट नहीं करना है क्योंकि ये डेफिनेटली प्रेजेंट की बात नहीं कर रहा है। डन। सो इस तरीके से आपका जो आंसर हो जाना चाहिए, it is definitely going to be, किधर गया, option number A has risen. क्यों? क्योंकि अगर कोई भी एक्शन पास्ट में होकर, क्या होकर, कोई भी एक्शन पास्ट में होकर प्रेजेंट में अभी तक अपने इफेक्ट्स बता रहा है, या फिर कोई चीज जो रिसेंटली अभी खत्म हुई है वो डेफिनेटली प्रेजेंट परफेक्ट में ही आता है। प्लीज जाके राइज्ड को मत करना क्लिक, ठीक है। आपने क्या बोला, कुछ क्षणों पहले ही सूरज उगा है, तो उगकर अभी स्टार्ट तो हो गया पास में, बट अभी तक उगा हुआ है ना, है ना। सो इसलिए ऑप्शन नंबर ए यानी हैज रिजन प्रेजेंट परफेक्ट जो है वो आपका आंसर हो जाना चाहिए। डन, ओके। चलिए अब फटाफट से हम सारे वर्क फॉर्म्स देख लेते हैं, यहाँ पर ये सारे क्लियर हैं आपको। लॉक तक रिवाइज कर लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे क्योंकि यहाँ स्पेस नहीं है अब। So work, worked, worked, prepare का prepared, prepared, demonstrated, demonstrated, talked, talked, studied, studied, watched, watched, locked, locked, यानी कि सारे वर्ड्स का एक ही जैसा चल रहा है फंडा। क्लियर, ओके। चलिए अब हम बात करेंगे नेक्स्ट यानी वर्क फॉर्म्स की। नेक्स्ट आ जाते हैं राइज पे, प्लीज इसको ध्यान से देखना है, बहुत अलग है ये राइज ऑल्सो। हाँ ये चीज भी मैं आपको बताना भूल गई, यहाँ राइज्ड लिखा है, राइज्ड पहली बात कुछ होता ही नहीं है, ठीक है, ये क्लियर कर लो दिमाग में। वैसे जब हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तब हमें क्या लगता है ये we to है, तो हमने उस हिसाब से भी सोचा, बट ये होगा ही नहीं क्योंकि ये गलत है, क्योंकि we to क्या होता है, रोज होता है, दिया होगा, ये देखो we to रोज है, ठीक है। तो यहाँ से भी एक और चीज क्लियर हो जाती है। सो राइज रोज रिजन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ब फॉर्म है राइज रोज रिजन। तो आपको अगर इस तरीके से भ्रमित करने के लिए ईडी लगा के हर फॉर्म में दे देंगे तो ये जरूरी नहीं कि वो सही हो। क्लियर, ओके। चलिए next question, the ship blank before the rescue team came. Ship जो भी है बिफोर द रेस्क्यू मतलब पहले, ये एक्शन पहले हो चुका है, रेस्क्यू टीम केम, केम क्या होता है भाई, we to होता है, है ना, यानी कि ये पास्ट इन पास्ट यानी पास्ट परफेक्ट है। अब तो आसान हो गया है कि भाई शिप जो है सिंक, अच्छा डूबने की बात हो रही है, यानी जहाज जो है वो डूब कर स्टार्ट होकर खत्म हो चुका, डूब चुका था पूरी तरीके से, फिर जाकर रेस्क्यू टीम बचाने वाली टीम जो है वहां पर पहुंची थी, ठीक है। तो ये सिंपल पास्ट, ये पास्ट परफेक्ट होगा, यानी कि हैड वी थ्री होगा। हैड we थ्री देख लो, हैड कहाँ दिया है, ऑप्शन नंबर बी में, यानी वी थ्री संक होता है, इससे आपको ये सीखने को मिलता है, ठीक है। So the ship had sunk before the rescue team came.
रेस्क्यू टीम आई उसके पहले ही जहाज जो है सॉरी डूब चुका था। क्लियर? ओके, चलिए अब फटाफट से सिंक के वर्ब फॉर्म्स देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ब फॉर्म्स हैं। सिंक, सैंक, संक। अब ए और यू वाला अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको क्लियर किया था फंडा किसमें, बिगिन में, बिगिन, बिगैन, बिगन, ए पहले आता है तो वो we to. वैसे ही देख लो सैंक पहले आएगा ए और संक यू आएगा बाद में। तो सिंक, सैंक, संक यानी डूबने के लिए जो वर्ड होता है सिंक, उसका पास्ट हो गया सैंक और पास्ट पार्टिसिपल हो गया sunk. Done. Okay, next question. India blank her independence in 1947। India को क्या दिया है, गेट का दिया हुआ है। इंडिया को इंडिपेंडेंस 1947 में मिला था। इसका मतलब क्या बोल रहे हैं कि इंडिया को इंडिपेंडेंस मिल गई थी 1947 में, राइट? तो बहुत आसान है। So had got, has got, got की गेट्स, ऑब्वियसली गॉट, कि इंडिया को इंडिपेंडेंस जो है वो 1947 में मिल गई थी, ऑप्शन नंबर सी गॉट। अब यहाँ पर फटाफट से हम वर्ब फॉर्म्स देख लेते हैं। देखो क्या दिया है, गेट, गॉट, गॉट, यानी कि आप यहाँ पे लिख रहे हो गेट, ठीक है, क्या लिखोगे आप यहाँ पे, गेट, गॉट और गॉट, है ना। बट यहाँ पे अभी क्वेश्चन आता है कि क्या ये सिर्फ गॉट होगा कि गॉटन भी हो सकता है। देखो दोनों सही हैं, आपको गॉट मिलता है तो भी सही है, गॉटन बोलते हो तो भी सही है, क्योंकि ब्रिटिश इंग्लिश के हिसाब से गॉट हो जाता है, अमेरिकन इंग्लिश के हिसाब से गॉटन हो जाता है। तो दोनों गलत नहीं है, दोनों सही हैं, बट आपको यूजुअली गेट, गॉट, गॉट भी देखने को मिलता है और कभी कभी आप गेट, गॉट, गॉटन भी देखते हो। सो दोनों में से कुछ भी मिल जाए डेफिनेटली आप उन तीनों में से कोई भी एक चूज कर सकते हो। सो इस तरीके से आपके गेट के जो फॉर्म्स हैं वो गए गेट, गॉट, गॉट या फिर get, got, gotten. Clear? Okay, चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट यानी ट्वेंटियथ क्वेश्चन की। ट्वेंटियथ है Esha usually blank till evening. Isha भी पढ़ते हैं कुछ लोग, ऐशा भी पढ़ते हैं, ठीक है, डिपेंडिंग जिसको जो ऐसा नाम बुलवाना हो। सो ऐशा या फिर Isha usually blank till evening. Usually का मकसद मतलब क्या होता है, अक्सर, अक्सर मतलब रेगुलरली, हैबिचुअल, हमेशा की बात है, यानी डेफिनेटली ये क्या है, सिंपल प्रेजेंट। सिंपल प्रेजेंट है तो वी वन, ई एस या एस वाला फॉर्म आएगा। देख लो कहाँ दिया हुआ है, रीड और रीड्स। ऐशा सिंगुलर है तो ऐशा रीड्स आएगा, है ना। तो Esha usually reads till evening, शाम तक अक्सर वो जो है पढ़ती है। क्लियर? सो आंसर हो जाता है read. So easy, done, all right. चलिए फटाफट से रीड का वर्ब फॉर्म देखते हैं। दिखने में सब एक जैसे हैं पर पढ़ने में अलग होते हैं। जैसे रीड, रीड, रीड नहीं बोलते हो आप, प्रेजेंट में बोलते हो रीड, फ्यूचर में सॉरी पास्ट में बोलते हो रेड और फ्यूचर में रीड, ठीक है। यानी कि वी टू वी थ्री कहलाता है रेड, रीड, रेड, रेड। और यहाँ जैसे आप ऐसे पढ़ोगे कि I read newspaper, newspaper, I read past में read newspaper, I will read और I had read, had V three, ठीक है। सो आपको वी टू वी थ्री चाहिए तो रेड रेड पढ़ोगे, और अगर आपको वी वन पढ़ना है तो रीड पढ़ोगे। दिखने में सेम है, लिखते सेम है, बट पढ़ते अलग हैं, तो read, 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 done. Okay, चलिए अब ये कर देते हैं फटाफट से इरेज, ध्यान से देख लो, फिर 21 से 30 पढ़ेंगे।
Rise, rose, risen, sink, sank, sunk, जैसे begin, began, begun, get, got, got, read, read, read. Easy. Okay चलिए अब बात करते हैं हम नेक्स्ट यानी 21 क्वेश्चन की, यानी लास्ट 10 सेट ऑफ क्वेश्चंस बचे हैं। When I left the place I blank all the rooms. जब मैं जगह छोड़कर जा चुका था, I blank all the rooms, I search की बात हो रही है। अच्छा ठीक है, पास्ट इन पास्ट है ना, कि मैंने रूम सर्च कर कर, अम, सर्च करने का काम खत्म भी कर दिया था, फिर उसके बाद जगह छोड़ी होगी ना, है ना। तो जब मैंने वो जगह छोड़ दी थी, यानी सपोज अगर आप किसी, अ, सपोज आप वेकेशन पे गए थे, ठीक है, वेकेशन पे क्या करते हो, एक होटल रूम रखते हो या वेकेशन के लिए आप कोई ना कोई तो गेस्ट हाउस या कहीं पे तो जाके रुकोगे ना, तो वो रूम फटाफट से चेक तो करोगे जाने से पहले, क्या पता कभी हम चार्जिंग का वायर भूल जाते हैं, कभी हम कोई चीज़ भूल जाएं, क्लियर। सो इसके पहले कि मैंने वो होटल रूम छोड़ा या फिर मैंने उस जगह को छोड़ा, उसके पहले मैंने रूम्स को सर्च करना स्टार्ट करके ख़त्म भी कर दिया था। यानी past perfect, had V three, search का होता है सर्च्ड, यानी had searched, option number A. So when I left the place I had searched all the rooms. Easy हो गया अब तो, डन। अब सर्च के फटाफट से देख लेते हैं, um, जो वर्ब फॉर्म्स हैं, इसके अलावा लीव लेफ्ट आया था वो भी देख लेते हैं। सो सर्च के लिए हो जाएगा सर्च, सर्च्ड, सर्च्ड, ठीक है, V one, V two, V three. और लीव का बहुत आसान है, लेफ्ट आपने सुना ही होगा, तो लीव, लेफ्ट, लेफ्ट, ठीक है। सो लेफ्ट ध्यान में रखना है, और वैसे आई होप आपको क्लियर भी होगा। सो लेफ्ट और वी टू और वी थ्री होता है, leave is the V one. So search का सर्च्ड, सर्च्ड, लीव का लेफ्ट, लेफ्ट, डन। ओके चलिए next question, someone blank my pen, ये ऐसा करके हमने कहीं तो पढ़ा था, समवन ब्लैंक माई चॉकलेट, है ना, कहीं पे पढ़ा हुआ है। तो क्या करते हैं, someone blank my pen, someone takes, someone have taken, someone took, someone has taken. तो ये पास्ट नहीं बोलते हम, जब कोई चीज़ के लिए बोलते हैं कि भाई जैसे पेन है, पेन यहाँ पे लेने की बात हो रही है, टेक। अभी किसी ने लेने का काम पास्ट में किया होगा, मे बी कुछ क्षणों पहले, मे बी बहुत देर पहले, मे बी कल, है ना, बीता हुआ कल, येस्टरडे, बट वो अभी भी पेन आपको नहीं मिल रहा है ना, तो किसी ने पेन ले लिया है, बोलोगे कि किसी ने पेन ले लिया था, अरे है, यानी कुछ क्षणों पहले लिया था बट उसका असर अभी भी है। तो अब भी हम प्रेजेंट परफेक्ट यूज करते हैं, जिसके बारे में हम प्रीवियस वीडियो में बात कर चुके हैं। तो समवन प्रेजेंट है, हैव और हैज, समवन मतलब कोई एक, एक है तो सिंगुलर, सिंगुलर है तो हैज, ना कि have. Someone has taken my pen, take took taken होता है V three, that is what is your answer. Easy. So this is what present perfect. फटाफट से टेक के देख लेते हैं, आई होप पहले से क्लियर हो, हम शायद बात कर चुके हैं इंट्रोडक्शन वीडियो में। टेक टुक टेकन, ठीक है, take took taken, V one V two V three, done. Okay चलिए next question, when you called I blank television, जब तुमने फोन किया था तब मैं watched television, I watched television, I watched television, I was watching, I had been watching. अच्छा देखो, watched तो V2 है, watch है V1, was watching हो गया आपका past continuous और had been watching हो गया आपका past perfect continuous. देखो यहाँ बोल रहे हो कि जब तुमने फोन किया था मैं तब whatever। देखो जब भी एक्शन कोई पास्ट में हो रहा होता था बोलेंगे, है ना। यानी पास्ट में जैसे मैं टीवी देखने का काम कर रही थी, एकदम से कोई और एक्शन होता तो क्या होगा, ये एक्शन इंटरप्ट हो जाएगा, रुक जाएगा, है ना। तो हमने किस टेंस में पढ़ा था कि when some action is taking place and then suddenly it got stopped और सडनली इट गॉट इंटरप्टेड, हमने पढ़ा था ये पास्ट कंटिन्यूस में, है ना। तो जब मैं, मैं टीवी देख रही थी पर एकदम से किसी का फोन आया तो वो काम बीच में रह गया, टीवी देखने का इंटरप्ट हो गया, स्टॉप हो गया। सो इसीलिए आप यहाँ पढ़ोगे, यूज करोगे पास्ट कंटिन्यूस, यानी वॉज वॉचिंग। वॉज क्यों यूज करोगे, बिकॉज आई है, सिंगुलर है, है ना। तो जब तुमने फोन किया था तब मैं टीवी देख रही थी, ठीक है। फिर टीवी देखने का काम बीच में ही इंटरप्ट हो गया क्योंकि तुमने कॉल कर दिया। क्लियर? सो आंसर हो जाएगा वॉज वॉचिंग। आई होप ये तो क्लियर हो गया स्ट्रक्चर, बिकॉज हम बहुत बार अभी रिवाइज कर चुके हैं। फटाफट से देखते हैं कॉल का, आ, क्योंकि वॉच का ऑलरेडी हम देख चुके हैं वर्ब फॉर्म। सो कॉल का भी होता है कॉल्ड कॉल्ड, यानी कुछ भी ऐसा डिफिकल्ट नहीं है, very easy. Call called called, easy. Okay चलिए next question. Before the bell blank I had left the college. अब यहाँ पे वर्ब फॉर्म बड़ा अच्छा है इसलिए क्वेश्चन दिया आपको। Before the bell blank I had left the college. अब यहाँ कुछ दिख रहा है हैड लेफ्ट, लेफ्ट आप पहले देख चुके हो, वी टू वी थ्री है, हैड है तो डेफिनेटली वी थ्री होगा, यानी ये पास्ट परफेक्ट है, यानी कि कॉलेज से निकलकर जाने का काम ऑलरेडी खत्म हो चुका था और उसके बाद एक और पास्ट में एक्शन हुआ है बेल बजने का। अच्छा, इसके पहले की बेल बजी थी, उसके पहले ही मैं कॉलेज छोड़कर जा चुकी थी, तो बेल बजने का काम है सिंपल पास्ट, है ना। इजी हो गया, पास्ट इन पास्ट। अभी सिंपल पास्ट है तो फटाफट से वी टू देख लो। अब यही तो गेम है, वी टू पता भी है कि नहीं पता है। हैड रंग हैज रंग तो होगा नहीं, कर दो कैंसिल, बचा रैंग और रंग। अब आपको क्लियर रखना है रैंग होगा कि रंग होगा। अभी हमने देखा ए पहले आता है तो वही वी टू होगा, तो rang. Easy. So before the bell rang I had left the college. इससे पहले कि स्कूल की जो बेल है वो बजी थी, उसके पहले ही मैं कॉलेज से, सॉरी स्कूल है कॉलेज, कॉलेज है, कॉलेज की जो बेल है वो बजी थी, उसके पहले ही मैं कॉलेज छोड़कर जा चुकी थी। क्लियर? सो इस तरीके से आपका आंसर क्या हो जाता है, ऑप्शन नंबर बी। यानी वर्ब फॉर्म्स नहीं भी पता हो तो भी क्वेश्चन आप कहीं ना कहीं फंस सकते हो, बट ये इजी हो गया होगा, ए वाला पहले आता है इसीलिए वो वी टू है। तो रिंग रैंग रंग, ठीक है, रिंग रैंग रंग, इजी, भूलोगे नहीं, ए पहले आता है तो वो वी टू होगा, रंग में यू है वो बाद में आता है तो वी थ्री होगा। Easy. Okay next question. He blank lost lot of weight since 2020। क्या दिया है, गेन दिया है। अच्छा, उसने जो है वेट गेन कर लिया है 2020 से, बहुत ज्यादा वेट गेन कर लिया है बोलोगे ना 2020 से, क्योंकि अभी भी चल रहा है वेट गेन, है ना। So he present perfect, he has gained की ही और कुछ दिया ही नहीं है प्रेजेंट परफेक्ट में या प्रेजेंट में। गेन्स होगा क्या, he gains a lot of weight since 2020 बोला है, हमेशा की बात नहीं है, 2020 से उसने बहुत ज्यादा वेट गेन कर लिया। So definitely it is present perfect, option number A, he has gained. So easy, done. Okay चलिए अब गेन का फटाफट से देख लेते हैं। Gain, gained, gained, again very very easy. So this is going to be gain, ठीक है, गेन्ड, And again the same word is also V3 which is again. Easy? Okay, चलिए नेक्स्ट आते हैं इस पे भाई 26 पे, सिर्फ इतने से क्वेश्चन बचे हैं। I blank my studies by the end of this month, इस मंथ के आखिर तक फिनिश। अच्छा, इस महीने के अंत तक मैं अपनी स्टडीज फिनिश कर चुकी होंगी, यानी फ्यूचर। फ्यूचर में कुछ है जो नहीं दिया है, ऑप्शन नंबर सी नहीं दिया है, इसको हटा दो। अब विल फिनिश बोल रहा है, simple future, will have finished, तो ये क्या हो गया विल, ठीक है, यानी फ्यूचर, इधर लिख लेते हैं फ्यूचर। हैव क्या है भाई, हैव जो है वो हम ऑब्वियसली जब भी, भी लगाते हैं वी थ्री वगैरह तो उसके पास जाते हैं, ठीक है, और फिनिश्ड है वी थ्री। अब फ्यूचर है और वी थ्री है, डेफिनेटली परफेक्ट है, I N G है नहीं, तो ये क्या है, ये है फ्यूचर परफेक्ट टेंस, है ना। फिनिश्ड वी टू हो नहीं सकता, विल बी फिनिशिंग क्या हो जाएगा, फ्यूचर कंटिन्यूस। आप देखो यहाँ आप क्या बोल रहे हो, कोई काम स्टार्ट होगा बट फ्यूचर में जाकर कभी ना कभी खत्म हो जाएगा। वही हो रहा है यहाँ पर कि मेरी पढ़ाई जो है वो खत्म हो चुकी होगी इस महीने के अंत तक, यानी फ्यूचर में खत्म हो गया है काम, तो परफेक्ट है, इसीलिए आंसर हो जाएगा option number B, will have finished. Easy. तो इस तरीके से फिनिश का वर्ब फॉर्म्स देख लेते हैं, बट यहाँ पर future perfect, I hope definition अगर क्लियर है जो हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ी थी, इजीली आंसर मार्क कर लोगे। डन, ओके चलिए फिनिश का देख लेते हैं वर्ब फॉर्म। फिनिश का भी बड़ा आसान है, फिनिश्ड फिनिश्ड, ठीक है, यहीं पे लिख लेते हैं, कोई जगह है नहीं। So finish, finished, finished, easy. Okay चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं हम ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन पे। When I blank the station the train already had already left. अच्छा ठीक है, हैड लेफ्ट पे ध्यान दो, ऑलरेडी बीच में रख दिया, कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। So train had left, had V three, यानी कि ये हो गया पास्ट परफेक्ट, ठीक है, तो यहां पर सिंपल पास्ट हो जाएगा, है ना, क्योंकि ट्रेन जो है वो ऑलरेडी जा चुकी थी, यानी ट्रेन चलकर ऑलरेडी डिपार्ट हो चुकी थी, परफेक्ट खत्म हो गया, उसके बाद कोई पास्ट में एक्शन हुआ और वो क्या था कि हम स्टेशन पर रीच यानी पहुंचे थे, तो जब तक मैं स्टेशन पर पहुंचा था उसके पहली ट्रेन जो है वो जा चुकी थी, यानी कि सिंपल पास्ट, सिंपल पास्ट है। तो देख लो कहाँ वी टू दिया, ऑप्शन नंबर ए में आपका आंसर हो गया reached. Easy. So when I reached the station the train had already left. Done. Okay चलिए अब रीच के फटाफट से वर्ब फॉर्म्स देख लेते हैं। सो, बहुत आसान है, जैसे फिनिश्ड फिनिश्ड है वैसे रीच रीच्ड है। सो रीच, रीच्ड और रीच्ड, इजी। ओके अब आ जाते हैं नेक्स्ट यानी ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन पे। The cyclone blank the whole place. ठीक है भाई, नेचुरल कैलामिटी की बात हो रही है। Cyclone destroys, destroyed, destroy, was destroyed. देखो साइक्लोन से पूरी की पूरी जगह जो है वो खराब हो जाती है, कभी-कभी पूरा थोड़ी स्थान खराब हो जाएगा या पूरा का पूरा थोड़ी डिस्ट्रॉय हो जाएगा, तबाही हो जाएगी, थोड़ी बहुत तबाही भी होती है, कहीं पे बहुत मैसिव तबाही भी होती है। तो ये यूनिवर्सल ट्रुथ आप नहीं बोल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर गलती से भी डिस्ट्रॉयज मत लगा देना, आप यहाँ किसी ऑलरेडी एक ऐसे एक्शन की बात करो जब साइक्लोन आ चुका है कहीं पे, तो cyclone past tense, simple past, destroyed the whole place, पूरी की पूरी जगह पे तबाही मचा के रख दी थी साइक्लोन ने। क्लियर? सो आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, यानी सिंपल पास्ट, यानी वी टू। अब तो आसान हो गए होंगे क्वेश्चंस। डन? ओके, चलिए फटाफट से लिख लेते हैं। डिस्ट्रॉयड हमने नहीं पढ़ा है, राइट? सो डिस्ट्रॉय का हो जाता है अगेन ईडी लग जाता है, डिस्ट्रॉयड, डिस्ट्रॉयड। ठीक है, इतना रिवाइज कर लेते हैं, फिर लास्ट टू क्वेश्चंस के लिख लेंगे वर्ब फॉर्म। सबसे पहले वर्ब फॉर्म कौन सा आ रहा है यहाँ पर? सर्च का होता है सर्च्ड, सर्च। लीव का लेफ्ट, लेफ्ट। टेक का टुक, टेकन, ध्यान रखना, हाँ, टुक, टेकन। देन कॉल का कॉल्ड, कॉल्ड। रिंग का ए पहले आता है तो ring, rang, rung. Then you have gain का गेन्ड, गेन्ड। फिनिश का फिनिश्ड, फिनिश्ड और डिस्ट्रॉय का destroyed, destroyed. Easy, I hope screenshot ले लिया होगा या फिर आपने ऑलरेडी नोट डाउन कर लिया होगा। डन? ओके, चलिए अब आगे पढ़ते हैं, सिर्फ दो क्वेश्चंस बचे हैं, then we'll be done with this particular beginner level के क्वेश्चंस का डिस्कशन। डन? ओके, चलिए अब हम बात करने वाले हैं नेक्स्ट यानी ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन की। क्लियर? सो नेक्स्ट होने वाला है I blank her lately. I अच्छा मीट, यहाँ तो नॉट बोला है। ओके, अच्छा कुछ समय पहले ही, देखो एक दो में पॉजिटिव है, एक में नेगेटिव है। या तो ये बोल रहा हूँ कुछ समय पहले ही मैं उससे मिली हूँ, या कुछ समय पहले मैं उससे, कुछ समय से मैं मिली नहीं हूँ, ऐसा बोल रहे होंगे। दोनों में डिफरेंस हो गया। पहला बोल रहा है मीट्स और डी बोल रहा है मेट। मेट होता है V two. I met her lately, कुछ समय पहले ही मैं उससे मिली थी। मीट्स, मीट्स हो ही नहीं सकता, पहली बात तो ऑप्शन ए हटा दो। I had not met her lately, I have not met her lately. I के साथ हैड नॉट भी आता है, हैव नॉट भी आता है। अब यहाँ पर लेटली की बात हो रही है, यानी अभी रिसेंट पास्ट की बात हो रही है, यानी कि हम क्या बोलना चाह रहे हैं, हैव नॉट। क्यों भाई? बहुत आसान है, क्योंकि उससे अभी तक मिलने का जो आप मिले नहीं हो वो अभी भी सही है, है ना। तो आप कुछ टाइम से उससे मिले नहीं थे या नहीं हो, नहीं हो। अगर ऐसा होता तो आप कुछ आगे लिखा होता कि but I met her recently. तो ये चीज़ अभी भी प्रेजेंट में उसका असर है, इसीलिए प्रेजेंट परफेक्ट है। Easy. So have not met, क्योंकि ये हो जाएगा हैव प्रेजेंट, नॉट नेगेटिव, और मेट हो गया वी टू वी थ्री। ठीक है, वी टू वी थ्री एक ही बात है। So this is going to be what, present perfect. Easy. So बस ये ध्यान में रखो, अभी भी असर है क्या, तो प्रेजेंट परफेक्ट। अब फटाफट से मीट का पढ़ लेते हैं हम। मीट का होता है मीट, मेट, मेट। ठीक है, कुछ नया है। So meet, met, met, these are the verb forms of मिलना, मीट। क्लियर? अब बात करते हैं last and the final question की। This fruit blank important vitamins. ये जो फल है इसमें बहुत जरूरी विटामिन्स हैं, कंटेन की बात हो रही है। तो इस फ्रूट में जो विटामिन्स हैं वो हमेशा रहेंगे ना। जैसे अगर आप बात करते हो कि भाई ऑरेंजेस में विटामिन सी है तो वो हमेशा ही होगा, ऐसा नहीं है कि आज इस साल विटामिन सी है, अगले दिन अगले साल जो है उसका मन बदल जाएगा, बोलेगा नहीं अब मैं विटामिन डी रखूंगा अपने अंदर, अरे ऐसे थोड़ी होता है। तो फ्रूट ये जो है ओरिजिनल ट्रुथ है, जनरल ट्रुथ है। So we'll go with this fruit. V one का ई एस या S form whatever. So this fruit contained नहीं होगा, हैज कंटेन्ड नहीं होगा, कंटेन नहीं कंटेन्स होगा, क्योंकि ये सिंगुलर है। सो ऑप्शन नंबर बी आसान है। सो इस फ्रूट में बहुत सारे इंपॉर्टेंट विटामिन्स हैं।
Now let's see last and final verb form. So बहुत आसान है, कंटेन का हो जाता है कंटेन्ड, कंटेन्ड। और इस तरीके से आपको I guess 30 तो हो ही गए होंगे, 30 वर्ब फॉर्म्स आपको सीखने को मिल गए हैं। सो वर्ब्स भी हो गए और आपकी प्रैक्टिस भी हो गई टेंस की। सो मीट का होता है मेट मेट, कंटेन का contained contained. Done, all right. So इस तरीके से हमने जो क्वेश्चंस हैं 30 क्वेश्चंस beginner level पे बेस्ड, tenses पे बेस्ड डिस्कस कर लिए हैं। I hope आपको क्लियर हो गया है कि बेसिक क्वेश्चंस जो है वो किस प्रकार के होते हैं। अब जो अगले टाइप के क्वेश्चंस होंगे वो आपको नेक्स्ट यानी इंटरमीडिएट लेवल में देखने को मिल जाएंगे। डन, ऑल राइट, चलिए। So with this, we have finally completed today's topic, that is beginner level pe based 30 MCQs ka discussion, uh, that was entirely covering the topic, uh, tenses. I hope you understood the introduction and the questions. Now let's discuss about the website, because जैसे आप ये वीडियो देख रहे हो वैसे ही बाकी की वीडियोस भी इजीली एक्सेस कर सको, इसीलिए आपको वेबसाइट विजिट करना बहुत ही बढ़िया ऑप्शन रहेगा। So what you have to do is just go to Google, type magnetbrains.com. जैसे ही वेबसाइट ओपन करोगे ये पेज डिस्प्ले होगा। अब इस पेज पे अगर ध्यान से देखते हो you will get different options. यहाँ सब ऑलरेडी डिवाइडेड आपके सामने ऑर्डर में प्लेस रखा हुआ है। सीबीएसई इंग्लिश मीडियम यानी कि किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक आप कोई भी सीबीएसई का सब्जेक्ट या टॉपिक देखना चाहते हैं, क्लिक ऑन it. अगर आप और भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन चाहते हो जैसे साइंस के एक्सपेरिमेंट्स, जैसे कुछ एंटरटेनिंग वीडियोस, जैसे कि कुछ, अ, बोलना चाहिए self development, motivation series etcetera etcetera, आप जाके सीबीएसई इंग्लिश मीडियम पे बस क्लिक कीजिए और एक्सप्लोर करने के लिए बहुत कुछ है। नेक्स्ट एनटीएसई और ओलंपियाड जैसे एग्जाम्स की प्रिपरेशन करनी है, क्लिक कर दो किसी पे भी, आपको लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स और टॉपिक्स मिल जाएंगे। सिमिलरली अगर आप में से कोई भी स्टेट बोर्ड हिंदी मीडियम को बिलोंग करता है, कोई भी बच्चा है जो स्टेट बोर्ड हिंदी मीडियम को बिलोंग करता है, डेफिनेटली उनसे शेयर कीजिए कि उनके पास भी यहाँ पर एक ऑप्शन है जो क्लिक करके ये Magnet Brains हिंदी चैनल पर जाकर वीडियोस देख सकते हैं। डन, ओके। सपोज आपने ओलंपियाड पे क्लिक किया, आपके सामने सारी क्लासेस आ जाएंगी। क्लिक ऑन एनी वन, जो भी आप जिसका सब्जेक्ट देखना चाहते हो। सपोज आपने क्लिक किया, अम, देखिए यहाँ पर क्लासेस दी हुई है नाइन टेंथ या नाइन टेन टेंथ कंबाइंड है, दैट इज टेंथ। सपोज आपने डिसाइड किया मुझे नाइन्थ ieo का कोई टॉपिक पढ़ना है, क्लिक कर दो, आपके सामने लिस्ट ऑफ टॉपिक्स आएंगे। Click on any one, video आ जाएगा। जैसे सिलेबस ओवरव्यू पे क्लिक करो, देखो वीडियो प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। इतना आसान होता है, कुछ seconds click click click, you get the video. Done. So definitely website visit करना है to explore many such options. Clear, okay. अब फटाफट से देख लेते हैं कि जैसे Magnet Brains हिंदी की मैंने जो बात की, अगर आपकी नज़र में कोई भी है जो हिंदी मीडियम का बच्चा है और उसे लगता है कि मेरे पास वीडियोस नहीं है देखने के लिए या मेरे पास इतना मैटर नहीं है, कंटेंट नहीं है यूट्यूब पे, then definitely don't worry, we have a separate channel for you guys. आप जाकर यहाँ पर जो है Magnet Brains हिंदी, जिसकी जो लिंक है चैनल की वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाती है। अगर आप खुद एक्सप्लोर करना चाहते हैं डेफिनेटली जाइए चैनल पे, और अगर आप किसी और से शेयर करना चाहते हो बिकॉज कोई है जो तलाश में था हिंदी मीडियम के वीडियोस के लिए, डेफिनेटली आप उनसे चैनल का लिंक ज़रूर शेयर कीजिए। Clear, okay. Now let's discuss the time table. देखिए हो सकता है आपने इंट्रोडक्शन वीडियो नहीं देखा है, क्यों? क्योंकि आपको पता ही नहीं वीडियोस कब आते हैं। डोंट वरी, जो बच्चे नए हैं उनको मैं बता दूं, एक प्रॉपर टाइम टेबल फिक्स है ओलंपियाड्स का, दैट इज हर मंडे ट्यूसडे वेंसडे आपको ठीक सुबह 10 बजे मिल जाते हैं english olympiad के वीडियोस, ठीक 1 बजे आपको मिल जाते हैं मैथमेटिक्स ओलंपियाड के वीडियोस, ठीक 4 बजे you get national science olympiad videos and ठीक 7 बजे you get IGKO यानी general knowledge olympiad videos. So definitely सारे ही सब्जेक्ट्स जो है वो आपके जनरल जो इन्हांसमेंट है ऑफ नॉलेज उसमें मदद करते हैं। So please go and do watch these videos. Done? Okay. So with this, we have finally come to an end of the discussion of today's topic, that was 30 MCQs based on tenses which were of totally beginner level. I hope you understood each and every question. I hope your concepts were revised. Now we are going to meet very soon in the next video with the next topic. Till then, take care of yourself. Thank you so much for watching. Bye.